बैंक एग्जाम निकालने के लिए कितने महीने की तैयारी बिल्कुल सफिशिएंट होती है? मतलब एक नया बच्चा जो आज अपनी तैयारी चालू करने के बारे में सोच रहा है, कितने महीने के बाद वो भाई एग्जाम को पहले अटेम्प्ट में निकाल सकता है? अब देखो ये वाला जो क्वेश्चन है ना बहुत ज्यादा सब्जेक्टिव है, मतलब अलग अलग बच्चों अलग अलग सिचुएशंस के ऊपर डिपेंड करता है। भाई फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको अपना एक्सपीरियंस से बताऊं तो मैंने वो स्टूडेंट्स भी देखे हैं, वो बच्चे भी देखे हैं जो थ्रू आउट अपना स्कूल हमेशा फ्रंट बेंचर रहे हैं, वो जो बिल्कुल होता है A one category excellent students रहे हैं। भाई मैंने उन बच्चों को भी देखा है कि उन्होंने दो दो तीन तीन साल तक एक भी उनका प्री नहीं निकला, लगातार तैयारी करते रहे। वही मैंने दूसरी तरफ वो भी बच्चे देखे हैं जो लगातार स्कूल में होता है ना बैक बेंचर्स होते हैं, भाई पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं है, अपने हंसी खेल में लगे हुए हैं, भाई लगातार डेली टीचर से डांट भी खाते थे और पीटीएम में भाई पेरेंट्स उनके आके टीचर से हर बार बातें भी सुनते थे। भाई मैंने उन स्टूडेंट्स को भी देखा है कि मेहनत करने के बाद छह महीने में अपने पहले अटेम्प्ट में एग्जाम निकाल लिया या एक साल में बारह महीने के अंदर दूसरे अटेम्प्ट में अपना एग्जाम निकाल लिया। अब भाई देखो ऐसा मोटा मोटा देखो तो भाई बहुत बड़ा बड़ा डिफरेंस हमें दिखेगा, हमें लगेगा भाई बहुत अलग है और ये तो भाई सारे बच्चों के ऊपर डिपेंड करता होगा, बट भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है। भाई सारे जितने ही बच्चे फेल होते हैं ना उन सब में एक बहुत बड़ी सिमिलैरिटी होती है, वहीं जितने भी बच्चे पास होते हैं अपने पहले अटेम्प्ट में उन सब में भी बहुत बड़ी बड़ी सिमिलैरिटीज होती हैं। भाई इनके ऊपर बात करते हैं। अब भाई जब भी कोई स्टूडेंट मुझसे सबसे पहले क्वेश्चन पूछता है ना कि भैया आखिर कितने महीने की तैयारी के बाद आपको लगता है कि मैं इस अटेम्प्ट में पास हो सकता हूं, तो मैं हमेशा उसको यही बोलता हूं भाई छह से आठ महीना बैंक एग्जाम या ssc cgl निकालने में भाई बिल्कुल सफिशिएंट है, इससे ज्यादा समय नहीं लगता। अब मैं जैसे ये बोलूंगा ना मैक्सिमम स्टूडेंट्स आ जाएंगे ये बोलने कि भैया छह से आठ महीने तो हमें सिलेबस खत्म करने में लग जाते हैं, या वो वाले सर का तो सिलेबस ही भैया एक साल में पूरा खत्म होता है। तो मैं हमेशा सबको ये बोलता हूँ यार छह से आठ महीना ना बिल्कुल सफिशिएंट होता है एग्जाम निकालने के लिए, अगर आप लोग एक एवरेज स्टूडेंट हो। अब अगर आप लोग एक बिलो एवरेज स्टूडेंट हो तो भाई मैं बोलूंगा आपको एक साल से डेढ़ साल तक भी लग सकता है, बट अगर इससे ज्यादा अगर आप लोगों को लग रहा है ना तो भाई यहाँ पे ना कुछ बहुत बड़ी बड़ी कमियां आप लोगों को बताने वाला हूं। भाई तीन बहुत बड़ी कमियां ये होती है। भाई सबसे पहली कमी ये कि भाई हमारे अंदर ना कंसिस्टेंसी की बहुत कमी होती है। भाई हमें ऐसा हमेशा लगता है कि यार आज मैंने आठ घंटे देके पढ़ाई कर ली या आठ आज मैं दस घंटे देके पढ़ चुका हूं, भाई कल तो मैं लेट उठूंगा, भाई दिन में आराम से नाश्ता करूंगा, दोस्तों के साथ बैठूंगा, दिन में तारक मेहता भी देखूंगा, मतलब मेरी कंसिस्टेंसी नहीं रहती। भाई अगर मैंने मान के चल रहा हूं भाई मैं डेली अगर आठ घंटा तैयारी करूंगा तो मैं डेली आठ घंटा नहीं देता, भाई किसी दिन मैं दस घंटे भी दे देता हूं, किसी दिन चार घंटे दे पाता हूं, मतलब हर दिन मेरी कंसिस्टेंसी के नाम पे मैं बहुत नेगेटिव चल रहा हूं, है ना। भाई ये तो बात मैक्सिमम स्टूडेंट्स मानेंगे कि मैं एक टाइम टेबल फॉलो नहीं कर पाता, बट चलो हम मानते हैं कि चलो भाई आप लोग टाइम टेबल भी फॉलो कर रहे हो, बट उसके साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि भाई हमारा फोकस नहीं होता। कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो बिना फोकस की तैयारी कर रहे होते हैं। कैसे भाई, हम कॉपी लेके बैठे, किताब तो हमारे सामने है पर हमारा दिमाग कहीं और है। मतलब क्या होता है, हमने ये मान के बैठे कि भाई आज तो मैं दस घंटे पढ़ाई करूंगा या आज मैं आठ घंटे पढ़ाई करूंगा, तो आठ घंटे के लिए मैंने कोई बढ़िया वीडियो चला के मैं उसको देखता जा रहा हूं, भाई टीचर बढ़िया पढ़ा रहा है, मुझे भी लग रहा है हाँ क्या बढ़िया पढ़ाते हैं सर, या ऐसे मैं कोई बुक खोल के बैठ गया हूं, मतलब मैं पढ़ तो रहा हूं पर मेरा फोकस वहां नहीं है। भाई मैं टीचर को देख तो रहा हूं, भाई बुक को देख तो रहा हूं, पर मेरा दिमाग कहीं और होता है। भाई मेरा दिमाग कहीं अपने बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड में लगा होता है, या घर के सारे प्रॉब्लम्स है उनमें लगा रहता है, या और भी बहुत सारे इश्यूज में हमारा दिमाग ऐसा व्यस्त हो जाता है कि भाई हम फोकस नहीं कर पाते, फोकस हमारा बहुत कम हो जाता है और ये हमारा बहुत बड़ा ड्रॉबैक रहता है।
बट चलो मैं यहाँ पे ये भी मान लेता हूँ कि भाई आपकी कंसिस्टेंसी भी ज्यादा है और आपकी फोकस भी बहुत ज्यादा है। बट यहाँ पे कुछ बच्चों के साथ और ज्यादा प्रॉब्लम आती है कि भाई स्टूडेंट्स आके मुझे बोलते हैं कि भैया मैं अच्छे से तैयारी भी करना चाहता हूँ, फोकस के साथ मैं पढ़ाई भी करती हूँ, बट भैया मेरे घर का ऐसा माहौल नहीं है, भाई घर पे लगातार भैया तो शोर होता रहता है या कोई ना कोई मुझे बुलाता रहता है, तो मैं ना कोई फोकस के साथ बैठ नहीं पाती भैया डेली। तो यहाँ पे मैं आपको बोलूंगा कि भाई आप लोग आंख बंद करके ना अपने घर के सबसे नजदीक वाली लाइब्रेरी ज्वाइन कर लो और लाइब्रेरी जाने का ना एक प्रॉपर रूटीन बनाओ कि भाई सुबह आठ बजे निकलूंगी और भाई दोपहर को या शाम को आराम से पांच या चार या पांच बजे जितने बजे भी वापस आने का रहेगा भाई डायरेक्टली एक बार जाऊंगी भाई लाइब्रेरी और वापस भी एक बार घर आ जाऊंगी। तो इस तरीके से हमें रूटीन बनाना है, because देखो मैक्सिमम बार आपको बता रहा हूं कि अगर आप लोग छह से आठ महीने के अंदर एग्जाम नहीं निकाल पा रहे हो ना, तो आप मान के चलो कि कुछ ना कुछ तो कमी हमारे अंदर है। अब देखो हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद आप में से बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा लगेगा कि भैया मैं तो तीन साल से तैयारी कर रहा हूं, मेरा एग्जाम तो आज तक नहीं निकला, तो क्या मैं बेवकूफ हूं या मैं गलत गाइडेंस फॉलो कर रहा हूं। तो देखो मैं आपको यहाँ पे बोलूंगा ना तो आप बेवकूफ हो और हो सकता है आप लोग गलत गाइडेंस भी फॉलो ना कर रहे हो, बट हो सकता है या तो आपकी कमी होगी कंसिस्टेंसी में या फोकस में प्रॉब्लम होगा, या हो सकता है आपके घर में कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हो जिसकी वजह से आप लोग चाहते हुए फोकस ना कर पा रहे हो। तो इन चीजों को जरूर फॉलो करो भाई। मेरा हमेशा से यही मानना है कि अगर आप लोग एक एवरेज स्टूडेंट हो, जैसा स्टूडेंट एवरेज मैं था, तो भाई छह से आठ महीने के अंदर एग्जाम निकल जाना चाहिए। बट अगर आप लोग बिलो एवरेज स्टूडेंट हो तो एक से डेढ़ साल के अंदर एग्जाम निकल जाना चाहिए। भाई ये मैंने एक आइडियल स्टूडेंट की बात करी। अब बाजार में बहुत सारे वो भी स्टूडेंट हैं जो पिछले दो साल से तीन साल से तैयारी कर रहे हैं और जो मुझे यहाँ पे आके बोलते हैं कि भैया मेरा तो आज तक एक भी प्री तक नहीं निकला, या दो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं भाई मुश्किल से भैया मेरा एक आध कोई मेंस निकला, उसके बाद तो अब मेरे मेंस भी नहीं निकल रहे, तो भैया हम क्या करें। देखो यहाँ पे आप लोगों को एक बात बोलूंगा, शायद आप लोगों को बात चुभ जाए, पर देखो भाई किसी ना किसी को तो ये बात बोलनी ही पड़ेगी और भाई अपने अपनों से बात नहीं करेंगे। अगर मैं आप लोगों को खुद का बड़ा भाई बोलता हूं आप लोगों का, तो अगर ये बात मैं आप लोगों से ना कर सकूं तो मैं खुद को बड़ा भाई नहीं बोल सकता। भाई बड़ी बातें, भाई चुभने वाली बातें मुझे आप लोगों से बोलनी ही पड़ेंगी। भाई अगर आप लोगों को दो से तीन साल हो चुके हैं और अभी भी आपके प्री तक नहीं निकल रहे हैं, या आप इतने कॉन्फिडेंट नहीं हो कि भाई आज रात को अगर मैं उठा के कल सुबह आपको बोलूं कि भाई ये आईबीपीएस पीओ का प्री एग्जाम है, भाई तुम पार कर जाओगे कि नहीं, तो तुम कहोगे भाई हंड्रेड परसेंट मैं पार कर जाऊंगा। भाई अगर आप लोग आज दो तीन साल की तैयारी के बाद भी उस लेवल पे नहीं पहुंचे हो, तो मैं आपको बोलूंगा एक बड़ा भाई होने के नाते भाई अब हमें कुछ और सोचना चाहिए। Because देखो दो तीन साल एक एग्जाम में देना बहुत ज्यादा होता है, बहुत बड़ा टाइम होता है, बट अगर उस समय के बाद भी मैं कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा हूं, इसका मतलब कुछ ना कुछ ऐसा जरूर है भाई जो मैं बहुत बड़ी कमी मेरे अंदर ना हो, बट हो सकता है भाई मैं उसके साथ मैच ना कर पा रहा हूं। भाई मैं पूरी तैयारी भी कर रहा हूं, बट हो सकता है कभी कभी वो चीजें मैच नहीं करती, तो आपको अब कुछ और सोचना चाहिए। भाई फॉर एग्जाम्पल आप चाहो तो भाई एसएससी का ट्राई कर सकते हो, इसके अलावा आपको और जो टीचिंग एग्जाम होते हैं लाइक सीटीईटी ट्राई कर सकते हो, अगर आपको सरकारी में जाना है तो ये कर सकते हो। बाकी मैं आपको बोलूंगा कि भाई प्राइवेट नौकरी बिल्कुल खराब नहीं होती, because जो प्राइवेट के पैकेजेस हैं भाई, अगर आप लोग एक लोअर मिडिल क्लास से मिडिल क्लास से बिलोंग करते हो जैसे मैं था, जैसे मेरे घर वाले हमेशा बहुत ज्यादा परेशान रहते थे पैसों को लेके, हर छोटी छोटी चीज को लेके। भाई घर में खाने का प्रॉब्लम हो जाता है, कभी कभी घर में रेंट का प्रॉब्लम हो जाता है, भले हमें जो बेसिक जो कोर्स होते हैं जो पांच पांच छह छह हजार के कोर्स नहीं ले पाते, हम मॉक टेस्ट सीरीज नहीं ले पाते। तो मुझे पता है भाई बेसिक प्रॉब्लम पैसे का ही है। तो भाई अगर आपको लगता है कि यार आपकी उम्र छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस साल हो चुकी है, तो मैं आपको ये बहुत ही हार्श रियलिटी बोलना चाहता हूं तो भाई आप लोगों को कुछ और एग्जाम ट्राई करने चाहिए या फिर प्राइवेट सेक्टर की तरफ मूव कर जाना चाहिए, because यहाँ के पैकेजेस भी बहुत अच्छे होते हैं। भाई ये एक वो चीज है जो हो सकता है कि आप लोग सरकारी नौकरी के पीछे लगे हो और यहाँ पे प्राइवेट नौकरी आपके वो होता है ना दस बीस पचास लाख के पैकेज आपके वेट कर रहे हो। तो यहाँ पे ना आपको आके कॉल लेना पड़ेगा कि भाई आखिर कब तक मैं तैयारी करूंगा, because देखो मैं कभी भी रिकमेंडेशन ये नहीं दूंगा जो आजकल यूट्यूब पे ना बहुत ज्यादा फेमस चीज चल रही है कि भाई आठ साल की तैयारी के बाद मैंने एग्जाम निकाला या छह साल की तैयारी के बाद मैंने एग्जाम निकाला। भाई मेरा मानना यह है कि भाई वो लोग ना मेरे लिए भाई बिल्कुल सही डिसीजन नहीं था। भाई आठ साल किसी भी इतनी बड़ी चीज को दे सकते हो, तो मतलब इतना बड़ा आपकी लाइफ का कमिटमेंट आपने बस एक एग्जाम को दे दिया, आठ साल जितना बड़ा समय आपने एक एग्जाम पे खराब कर दिया, तो भाई मेरे लिए तो भाई एक वाइज डिसीजन नहीं है। तो मैं आपको बोलूंगा भाई मैक्सिमम मैक्सिमम तीन साल, तीन साल से ज्यादा अगर आपका SBI PO, IBPS PO, SSC, CGL तक बोल रहा हूं अगर नहीं निकलता है ना, तो भाई मेरा ये रिकमेंडेशन रहेगा कि भाई आपको अब मूव ऑन कर जाना चाहिए, किसी और एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए। और इसी के साथ ना मेरी शिकायत उन सारे कोचिंग सेंटर से भी है जो लगातार पता है क्या प्रॉब्लम आती है, वो क्या निकालते हैं one plus one year package, भाई दो साल का पैकेज। भाई आप खुद स्टूडेंट के मन में डाल रहे हो कि भाई एक साल में तो एग्जाम नहीं निकलेगा, भाई तुम्हें तो कम से कम दो साल लगेंगे एग्जाम में। या आजकल तो मैं और नया देख रहा हूं भाई टू प्लस वन ईयर, भाई तीन साल तैयारी, भाई कौन ऐसा स्टूडेंट होगा जो तीन साल एक ही टीचर से पढ़ेगा फिर भी फेल होगा? भाई अगर तीन साल एक ही टीचर से पढ़ने के बाद आप लोग फिर भी अगर फेल होते हो तो भाई मेरा ही मानना है आप फेल नहीं हुए, वहां का टीचर फेल हुआ है। टीचर तीन साल में भी आपको पास नहीं करवा पा रहा तो वो टीचर का फेलियर है। तो ये जो वन प्लस वन ईयर या टू प्लस वन ईयर, भाई मुझे बहुत ही खराब लगता है। भाई जितने बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूशन है ना, उनसे मेरी बहुत बड़ी शिकायत है कि भाई आप लोग क्यों बच्चों को प्रमोट नहीं करते हैं कि छह महीने आठ महीने में एग्जाम निकल सकता है, जबकि यही रियलिटी है। भाई क्यों आप लोग इतना बड़ा बड़ा दो साल तीन साल में प्रमोट कर रहे हो यार, बच्चों की जिंदगी खराब मत करो। वो बेचारे छोटे भाई बहन है हमारे यार, वो बेचारे कितने कितने प्रॉब्लम्स के बाद आप लोग कोर्स खरीदते हैं और आप उनको ये बोलने के बजाय यार छह या आठ महीने में तुम सपने हासिल कर सकते हो, तुम उनको क्या बोलते हो, बेवकूफ बना देते हो यार कि बोलते हो दो साल तीन साल तक लगेंगे। भाई देखो मैं कभी भी पेड कोर्स के पीछे नहीं गया भाई, आप लोग मेरा पहले वीडियो से उठा के आखिरी वीडियो तक देख लो, आज तक मैंने कभी ये नहीं बोला कि पेड कोर्स लेना है, मैं हमेशा बोलता हूँ फ्री में ही तैयारी होगी। बट अगर पेड कोर्स लिया तो बेवकूफ मत बनो भाई। मैं बोलता हूं छह से आठ महीने में एग्जाम निकल सकता है। जितने भी बच्चे हर साल टॉपर बन के निकलते हैं, SBI PO, IBPS PO, SSC CGL, वो सब यही बोलते हैं कि छह से आठ महीने और मैक्सिमम एक साल के अंदर एग्जाम निकल सकता है। भाई अगर अभी भी आप लोगों को डाउट है तो भाई मैं आप लोगों से माफी मांगता हूं। अगर आप लोगों को कोई भी बात आज की बुरी लगी तो मेरी तरफ से भाई हाथ छोड़ के भाई सॉरी है आप लोगों को, बट गाइस ये सच्चाई आप लोग कोई तो बताए भाई, कोई भी नहीं बता रहा है, सब लोग ऐसे बैठे हुए हैं कोई बात नहीं है, चलता है चलता है, यार नहीं चलता है यार, बच्चे परेशान हैं भाई, पूरी इंडस्ट्री में हजारों लाखों बच्चे हर साल परेशान हो रहे हैं और कोई ये नहीं बोल रहा है। तो गाइस I am sorry कि मेरे इस टोन के लिए, बट ये वीडियो आप लोगों के सामने लाना बहुत जरूरी था, ये टोन यूज करना बहुत जरूरी था।
भाई अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि भाई ये वीडियो काफी बच्चों की मदद कर सकता है तो भाई इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और मैक्सिमम स्टूडेंट्स के साथ शेयर जरूर करिएगा, because video जहां तक पहुंचेगा ना बच्चों को और ज्यादा क्लैरिटी मिलनी चाहिए कि भाई आखिर हम अपनी लाइफ के साथ कर क्या रहे हैं।